Law of dominance, law of dominance, हम इसके बारे में जानते हैं कि डोमिनेंट जो एलील होते हैं, dominant allele always express their character in heterozygous as well as homozygous। ये चीज आपको याद रखना है कि डोमिनेंट एलील के अंदर ये अपने कैरेक्टर को होमोजाइगस हो या हेटेरोजाइगस हो, दोनों कंडीशन में एक्सप्रेस कर सकता है। लाइक एज इसमें भी अपने कैरेक्टर एक्सप्रेस करता है और इसमें भी ये अपने कैरेक्टर एक्सप्रेस करता है। सेकंड मैं ये कह सकता हूं, but in the recessive they express their character only in homozygous condition, homozygous condition। आपको ये चीज याद रखना है कि अगर होमोजाइगस होते हैं और होमोजाइगस रिसेसिव हमेशा अपने कैरेक्टर को इसी फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं, हेटेरोजाइगस होंगे तो वो तो रिसेसिव कैरेक्टर थोड़ी होगा, वो तो डोमिनेंट कैरेक्टर एक्सप्रेस हो जाएगा। ओके, तो ये हम पढ़ते हैं law of dominance. इसके बाद जस्ट हम independent assortment के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। Law of independent assortment. तो law of independent assortment में क्या होता है? Law of independent assortment, इस law के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। अभी जस्ट हमने देखा कि ऊपर के मतलब जो हमने अभी दो पहले law पढ़े, that is a gametes formation and the law of dominance, both will be जो दोनों की स्टडी की जाती है वो मोनोहाइब्रिड क्रॉस के बेसिस पे की जाती है, यानी उसमें मोनोहाइब्रिड क्रॉस ही इन्वॉल्व होता है। बट जो बेसिकली हम law of independent assortment पढ़ते हैं, इसमें डायहाइब्रिड क्रॉस को इन्वॉल्व किया जाता है। ओके, तो डायहाइब्रिड क्रॉस के रिस्पेक्ट में इसको हम पढ़ते हैं, जैसे हम इसमें पढ़ते हैं कि यानी जो अबोव law है हमारे, अबोव बोथ law जो जस्ट इससे पहले पढ़े, above both law are discovered in monohybrid cross, ये उसके अंदर डिस्कवर किए गए थे। While law of independent assortment discovered in dihybrid cross, यानी इसको तो क्रॉस को यानी independent assortment को डाईहाइब्रिड क्रॉस में डिस्कवर किया गया, और जो पहले के हमने दो law पढ़े थे, that is law of segregation and law of dominance, both will be discovered in monohybrid cross. Okay, now first thing is here that that's an important line for it, इस टॉपिक के लिए ये एक इंपॉर्टेंट लाइन है। ओके, तो हमें ये चीज याद रखना है कि क्या है, in independent assortment value of crossing over, value of crossing over is 50%, is 50%. It is maximum value of it. ये इसकी एक मैक्सिमम वैल्यू होती है, और मैक्सिमम वैल्यू हो तो उसी को समझना है। और अगर ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू है तो इसके बेसिस पे मैं ये कह सकता हूं कि भाई अगर ये 50% अगर क्रॉसिंग ओवर हो जाती है, यानी गैमेट्स है, अभी हम जस्ट पढ़ गए कि अगर 50% अगर क्रॉसिंग ओवर हो गई है तो बाकी रिमेनिंग क्या रहेंगे। That's why मैं ये कह सकता हूं remaining value of it, that's why 50% will be recombinant, जिसकी वजह से 50% क्या होंगे और रिकॉम्बिनेंट होंगे, और रिकॉम्बिनेंट होंगे तो उसको समझने के लिए हम थोड़ा बेसिकली ये पे देखते हैं। फॉर एग्जांपल लाइक एज मुझे capital A capital B small a small b, there is a two type of gametes will here, ये गैमेट है। अब हम गैमेट्स का फॉर्मेशन करते हैं तो इसमें क्या होगा, क्रॉसिंग ओवर कराते हैं। क्रॉसिंग ओवर कराएंगे तो कुछ इस टाइप का प्रोसेस मिलेगा हमें, like this, that is capital A capital B small a and small b।
small b। तो मतलब ये गैमेट्स का यानी क्रॉसिंग ओवर हम यहाँ पे शो कर रहे हैं। ये कब होता है? जब हम यानी मियोसिस होगी और मियोसिस होने के टाइम पे क्रॉसिंग ओवर होता है। आपने सेल साइकिल टॉपिक जब पढ़ा होगा तो वहां पे मियोसिस में अलग अलग फेज पढ़ेंगे, that is prophase, metaphase, anaphase, telophase, तो वही सब प्रोसेस होती है। बट प्रोफेज फर्स्ट के अंदर भी आप ये सब पढ़ते हो जिनके अंदर क्रॉसिंग ओवर होती है। ये वही क्रॉसिंग ओवर है जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। फर्स्ट यहाँ पे होती है मियोसिस एंड then यानी मियोसिस के साथ क्रॉसिंग ओवर, क्रॉसिंग ओवर, ये क्रॉसिंग ओवर हो तो इसमें आपको क्या मिला? आपको गैमेट्स मिलते हैं। वो गैमेट्स क्या थे? That is a capital A, यानी ये that is A and B, small a and small b. Now that is a recombinant type of gametes, that is a capital A and B, small a and capital B. ये अपना एक गैमेट्स अलग से और ये एक अलग से गैमेट्स, बाकी ये वाला गैमेट्स और ये वाले गैमेट्स। तो ये चार गैमेट्स यहाँ पे लिखे हमने। इनमें से आपने क्या पढ़ा कि फर्स्ट ये वाला और ये वाले, that both will be 25%, that is 25%, both will be parental. यानी ये जो दो गैमेट्स का फॉर्मेशन पहले से थे, ये पेरेंटल रिकॉम्बिनेशन है और पेरेंटल है, हमें ये याद रखना है। बेसिकली पेरेंटल रिकॉम्बिनेशन कहते हैं, बट आपको फिलहाल पेरेंटल रिकॉम्बिनेशन है। बट दूसरा इसमें बेसिकली क्या है, second, that is a recombination type. मैं इनको एक रिकॉम्बिनेशन ही बोल देता हूँ, बार बार में दिमाग में बात नोक हो रही है तो इसलिए इसको पेरेंटल रिकॉम्बिनेशन बोल दिया। और these gametes will form by the these gametes will form due to the crossing over. ये यहाँ पे आपने देखा कि जस्ट उसमें क्रॉसिंग ओवर हुआ जिसकी वजह से गैमेट्स का फॉर्मेशन हुआ, और क्रॉसिंग ओवर के गैमेट्स की फॉर्मेशन होता तो मैं यहाँ पे कह सकता हूँ कि यहाँ पे क्या है, क्रॉसिंग ओवर हुआ, क्रॉसिंग ओवर हुआ जिसकी वजह से गैमेट्स का फॉर्मेशन हुआ। तो ये भी कितने हुए 25% और ये भी कितना हुआ 25%, that's mean 50% of gametes will occur present here. First thing. Second, मैं ये कह सकता हूं कि जितनी परसेंट क्रॉसिंग ओवर होगी, जितनी परसेंट क्रॉसिंग ओवर होगी उतने परसेंट ही रिकॉम्बिनेशन होगी, that's it. तो आप इस चीज को बेसिकली याद रखना है कि परसेंटेज ऑफ क्रॉसिंग ओवर यानी percentage of crossing over is equal to percentage of recombination. बस इस चीज को आपको याद रखना है। यानी लिख देते हैं यहाँ पे percentage of crossing over is equal to percentage of recombination.
recombination. Like as आपने यहाँ पे देखा कि मैक्सिमम परसेंटेज जो होती है वो 50% क्रॉसिंग ओवर होने के चांस होते हैं, तो रिमेनिंग बचा जितना अगर ये हुआ तो उतना ही तो ये भी होगा। ओके, तो that's your law of independent assortment, जिसके अंदर क्रॉसिंग ओवर को हम पढ़ते हैं, तो जितनी परसेंट क्रॉसिंग ओवर उतनी परसेंट रिकॉम्बिनेंट का फॉर्मेशन। तो बेसिकली आप इस चीज से इसको समझ सकते हो और अच्छे से अपने क्वेश्चन को इजीली कर सकते हो, कोई टिपिकल कुछ है नहीं, स्टार्टिंग से आप जिस चीज को सोल्व करते हो वैसे बेसिकली हो। ओके।